हाय दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, आज जिस मैटर पे मैं बात करने वाला हूँ वो एक नहीं दो नहीं लाखों स्टूडेंट का जहन में सवाल उठता है दोस्तों, माइंड में सवाल उठता है कि जो मेरी आईटीआई की बेस पे 12th पास होऊंगा मैं, वो डिग्री किस बेस की होगी, किस स्ट्रीम की होगी, ARTSCOMMERCE SCIENCE क्या होगा। आज मैं इस पर बात करने वाला हूं दोस्तों, वो किस स्ट्रीम का वैल्यू देगा आगे पढ़ाई के लिए, ARTS या कॉमर्स या SCIENCE या मेडिकल। तो चलते हैं दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, मेरा नाम है VIKAS GUPTA, आपके अपने आईटीआई चैनल में स्वागत करता हूं दोस्तों मैं आपका। वीडियो में दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब कर दो चैनल को दोस्तों, और बेल बटन को दबाना ना भूलना, उससे आपके पास मेरी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी वीडियो की। और ये वीडियो दोस्तों अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें, उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए जिन पे वो डाउट है दोस्तों। तो बात करता हूँ मैं, आज चलते हैं फिर देखते हैं। तो ये कुछ माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर का है, ठीक है दोस्तों, ये नोट है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मैं आपको बता दूंगा कहाँ जाना है क्या करना है। तो मैटर को समझिए दोस्तों ध्यान से, बिल्कुल वीडियो को पूरा देखें और समझें। तो बात करते हैं राज्य सरकार के आदेश क्रमांक, ये कुछ इस मैटर था, ये इस आदेश हुआ एक कि आईटीआई और डिप्लोमा वालों को 12वीं की वैल्यू के बराबर डिग्री दिया जाएगा, और वो डिग्री किस बेस की होगी, किस स्ट्रीम की होगी, उसके बारे में आपको मैं आज बताने जा रहा हूँ। तो एक नंबर जो लिखा पड़ा है दोस्तों, ये कक्षा 10, मैं बड़ा कर देता हूँ थोड़ा सा, और वीडियो की क्वालिटी थोड़े चेंज कर लेना दोस्तों आप, मेरा मैं फ़ोन से वीडियो बनाता हूँ पहली बात। तो कक्षा 8वीं उत्तीर्ण करने के पश्चात दो, मैं आपको जल्दी पढ़, पढ़ के बता देता हूँ, जिन्होंने कक्षा 8वीं के बाद 2 साल का आईटीआई किया है एनसीवीटी से, वो हिंदी या इंग्लिश का पेपर दे के एक साल का, एक वो इंग्लिश या हिंदी का पेपर दे एक सब्जेक्ट का, वो 10वीं की डिग्री ले सकते हैं और आगे पढ़ाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पढ़ते हैं दोस्तों हम, उपरोक्त दोनों विषय या हिंदी या इंग्लिश के तथा आईटीआई की परीक्षा सम्मिलित रूप से उत्तीर्ण करने के उपरांत ही, यानी कि दोस्तों अगर 2 साल की आईटीआई अगर आपने 1 साल पास आउट कर लिया उसके बाद भी आप अप्लाई कर सकते हो, यानी कि आईटीआई 1 साल की कंप्लीट होने के बाद आप, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। अब मैं बात करता हूँ दोस्तों 12वीं के लिए, ठीक है दोस्तों, कक्षा बारहवीं दसवीं, कक्षा दसवीं उत्तीर्ण होने के पश्चात 2 या 2 साल से अधिक नेशनल काउंसिलिंग एनसीवीटी मान्यता प्राप्त कोर्स लेने तथा उक्त कोर्स के प्रथम उत्तीर्ण कर लेने के पश्चात विद्यार्थी यदि माध्यमिक शिक्षा board Rajasthan state open school Jaipur से बारहवीं के लिए निर्धारित कोर्स के अनुसार अंग्रेजी विषय परीक्षा उत्तीर्ण कर लेते हैं तो उन्हें आगे की शिक्षा में प्रवेश हेतु बारहवीं उत्तीर्ण समक्ष माना जाएगा। दोस्तों बारहवीं दसवीं के बाद आपने दो साल का आईटीआई एनसीवीटी से किया दोस्तों, एक साल आप पास आउट हो गए, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हो राजस्थान ओपन बोर्ड से और आप बारहवीं के सर्टिफिकेट ले सकते हो। ठीक है, तो दूसरी चीज़ क्या है इस मैटर में बात करूँगा, वो इंग्लिश का विषय होना चाहिए दोस्तों, पहली बात। अब मैं बात करता हूँ दोस्तों कि ये किस विषय का ये देगा, तो ये जो स्ट्रीम होगी कौन सी होगी, ARTSCOMMERCE SCIENCE. मैं आपको बता दूं, आप डिप्लोमा वालों के लिए भी छूट है दोस्तों। जैसे कि आपने देखा ये फोर्थ नंबर देखते हैं हम, दसवीं कक्षा उत्तीर्ण करने के पश्चात मान्यता प्राप्त पॉलिटेक्निक कॉलेज से तीन वर्ष का all India counselling for train technical education A I C T E से मान्यता प्राप्त कोर्स उत्तीर्ण करने पर उन्हें आगे की शिक्षा हेतु बारहवीं उत्तीर्ण करना समक्ष माना जाएगा दोस्तों। ठीक है, अब पढ़ते हैं मेन जो टॉपिक है दोस्तों कि किस विषय का आपको वैल्यू दिया जाएगा बारहवीं के लिए। तो वीडियो को ध्यान से सुनो दोस्तों। उपरोक्त बिंदु ए और चार, एक और चार दोस्तों, उपरोक्त बिंदु जो कक्षा एक और चार, जैसे कि लास्ट में दोस्तों बारहवीं का। ठीक है दोस्तों, अब उपरोक्त बिंदु ए और एक और से चार में वर्णित परीक्षार्थियों को उच्च अध्ययन अध्ययन हेतु विश्वविद्यालय में प्रवेश के लिए कार्यालय से समक्ष प्रमाण पत्र शुल्क प्राप्त किया जा सकता है। अब दोस्तों, अब मैटर क्या आता है, यहाँ लिखा है थर्ड नंबर पे दोस्तों, संक्राय निर्धारित। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ, बिंदु संख्या दो के सभी उपबिंदुओं में वर्जिन वर्णित बारहवीं कक्षा की समक्षता प्राप्त करने पर विद्यार्थियों को विज्ञान समक्ष विज्ञान संकाय का विद्यार्थी माना जाएगा। तो दोस्तों संख्या बिंदु संख्या दो, सो बिंदु संख्या कौन सी दो है दोस्तों, कक्षा बारहवीं की समक्षता हेतु। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा ये लिखा पड़ा है, ये संक्रांत निर्धारित बिंदु संख्या दो के सभी उप बिंदुओं में वर्णित बारहवीं की समक्षता प्राप्त करने पर विद्यार्थियों को विज्ञान संकाय का विद्यार्थी माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आपने देखा पॉलिटेक्निक पास करने वालों को तीन साल की और जो आईटीआई दो साल की पास जो कर चुके हैं या वो एक साल पास आउट कर रहे हैं या पहले के कर चुके हैं, वो राजस्थान ओपन स्कूल बोर्ड से अपना वो इंग्लिश का पेपर दे के वो अपना बारहवीं में स्ट्रीम साइंस का वैल्यू का सर्टिफिकेट ले सकते हैं सीनियर सेकेंडरी का। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आपने देखा, तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें दोस्तों और इस जो दोस्तों ये ऑफिशियल वेबसाइट पे आया पड़ा है नोट, ये उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से जाके लोड कर सकते हो। एनसीवीटी के नाम पे एक पीडीएफ आएगी आपको थ्री पेज की। आप देखो प्रतिलिपि निम्न को सूचनाएं आवश्यक कार्रवाई हेतु घोषित है। तो ये कुछ शासन था, शासन सचिव के सामने हुआ था, ये जो ये निदेशक हैं जो और ये वरिष्ठ जो शासन करते हैं सचिव राजस्थान स्टेट ओपन, ये कुछ मिल के इन्होंने ये समक्ष ये नियम लिया है दोस्तों। ये आप देखते हैं दोस्तों, ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर, कुछ दोस्तों इस प्रकार से नियम लेने का और प्रतिलिपि का ये कुछ कार्रवाई की इन्होंने, जो शासन सचिव निदेशक तकनीक तकनीक जोधपुर, ये कुछ दोस्तों वो स्टेट में राजस्थान बोर्ड में ये जो जो मेन मेन प्रमुख जो सचिव होते हैं शिक्षा के, उन्होंने ये फैसला लिया है। जैसे कि दोस्तों देखा आपने, ये पॉलिटेक्निक कक्षा अंग्रेजी विषय के साथ उत्तीर्ण कक्षा के लिए अध्ययन के लिए उच्च विद्यालय माध्यमिक परीक्षा के समीक्षा हेतु सशुल्क समीक्षा प्रमाण पत्र प्रदान करने के संबंध में गठित कमेटी, जो कमेटी थी दोस्तों, कमेटी ने इसको इस निर्णय को लिया। जैसे कि आपने देखा दोस्तों, हर स्टूडेंट के जहन में ऐसा कुछ सवाल आता है कि हम किस बेस की वो मार्कशीट होगी, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये इसी बेस की मार्कशीट होगी दोस्तों, जैसे कि आपने देखा ये वीडियो में। और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें दोस्तों। कोई भी डाउट हो, कोई भी कमेंट हो, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब देता हूँ। हर वीडियो का, हर वीडियो के कमेंट का मैं जवाब देता हूँ जो ही मुझसे पूछता है। और दोस्तों आप आईटीआई से हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि मैं आईटीआई के बेस पे इंफॉर्मेशन लाता रहता हूँ। तो ये कुछ नोट था, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप ऑफिशियल वेबसाइट पे राजस्थान बोर्ड की आप जाके चेक कर सकते हो। कोई इसमें उलटफेर नहीं है, ये मैटर बिल्कुल ही बिल्कुल राइट मैटर है। और इस पर जो जो स्टूडेंट की जो वो थी कि किस बेस पे होगा, क्या होगा ये स्ट्रीम, तो मैं आपको बता दूँ साइंस का होगा वो, साइंस जिसे नॉन मैथ कहते हैं, ठीक है दोस्तों। ये उसका वैल्यू देगा आपको। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना दोस्तों, दोस्तों के संग शेयर करना ना भूलना दोस्तों। Thank you for watching friend, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।